असलाम अलेकुम नाजरीन आज मैं आपको बताऊंगी चीज कबाब किस तरह से बनाते हैं उसके लिए आप इंग्रीडियन्स रोट कर लीजिए 1.5 kg bonless chicken, 1.5 kg bonless thigh, 2 large size onion, 4 tablespoon green coriander, 7 green chillies, 8 tablespoon cream, 1 egg, 1 tablespoon red chili powder, 1 tablespoon red chili flakes, 1 tablespoon ginger powder, 1 tablespoon garlic powder, 1 tablespoon garam masala powder, 1 teaspoon nutmeg and maize powder, 1 tablespoon lemon juice, 2 tablespoon silk kabab masala, 1 tablespoon salt or to taste, 1 cup shredded cheddar cheese and 2 bread slices अब हम bread slices के ऊपर इस क्रीम को डाल के थोड़ी देर के लिए रख देंगे अब हमें कड़ाई में प्यास को डालेंगे और हरकी आज पर इसको साटे करेंगे इसके अंदर ना मैंने घी डाले ना आईल और ना पानी इन सब चीरों के बगार हमें इसको प्रिस्टल बनाना है अब क्रिस्टल हो गई है इसको मों प्लेट में निकाल कर ठंडा कर दोंगी अब चैदर चीज को और गरम मसाला पाडर को हम अलग रख देंगे बाकी के सारे मसाले अब हम कीमे में डाल देंगे अब कर देंगे अब कर देंगे यह जो सलाइस को हमने विगो के रखा था क्रीम के अंदर उसको भी डाल देंगे प्यास को जो हमने साटे किया था वो भी इसके अंदर डाल देंगे इसको हमने अच्छी तरह ठंडा कर लिया है अब पहले हम आदा अंडा डाल के देखेंगे अगर हमारा मेरा ज्यादा ड्राय होगा तो हम बाकी का भी डाल देंगे अब इन सब चीजों को मैं ग्राइंड कर लूंगे सारे कीमे को अची तरह ग्राइंड करके अब मैंने इससे यह प्लास्टिक रैप से राप कर देना है और इसको अब मैं दो घंटे के लिए फ्रीज में रख दूंगी दो गेंडे मेरिनेट करने के बाद अब इसके अंदर में यह पिसा हुआ अगर मसाला डाल दूंगी और यह एक कफ चैदर चीज डाल दूंगी और अब मैं इसको अची तरह से मिक्स कर लूंगी अब हम इसमें से थोड़ा सा मेदा लेंगे और इसको कबाब की शकल दे देंगे बाकी के सारे कबाब भी मैं इसी तरह बना के रख लूंगी अब हम इसको शेलो प्राय कर लेंगे अब दौनों तरफ से अच्छी तरह से फ्राय हो गए अब मैं इनको सबको निकाल लूंगी देखिए नाजिए नायत मज़ेदार चीज कबाब मुकमल तोर पर तयार हो गए आप इसको इसी तरह बनाकर केचप के साथ पेश किजिएगा यह खाने में बहुत लजीज होते हैं आप इने जरू ट्राय किजिएगा प्लीज लाइक मैं वीडियो और सब्सक्राइब तो मै हुआ है कि अभी में जसकता है कि अाенहीं है कि कि उलोड़ कि देड़ देड़